नमस्कार आप देख रहे हैं उत्राखंड समाचार मैं अमीताग आजकल स्रावन मास चल रहा है और आपको जगे जगे पानी देखने को मिल रहा है लेकिन पानी का भी एक अलग-अलग महतो है कहीं पानी तभाई मचा रहा है तो कहीं पानी ना आने से घरों में तभाई मची है मौजूद है चकराता के कालसी ब्लोग के हरी प्रोग्राम सभा में जहां पर लगबग तीन दीन हो चुके हैं और घरों में अभी एक भून पानी नहीं है लगातार ग्रामिनों के द्वारा लगातार सिकायद की जा रही है जल संस्थान में लेकिन कोई भी सुनवाई नहीं है तीन दिन हो गए हैं लोग एक एक भून के लिए पानी के लिए तरस रहे हैं पानी के बिना कितनी दिक्कत होती है यह आप और हम अच्छी तरह समझ सकते हैं आईए सीधे बात करते हैं जो ग्रामिन यहां मौजूद है कि उनका इस दिसे में क्या कहना है इसी बीच हमारे साथ मौजूद है हरीपुर ग्राम सभा के जो ग्राम परधान है आईए इन से बात करते हैं ग्रामिनों के द्वारा बताये गा है कि तीन दिन से यहां पानी की दिक्कत है पानी घरों में नलों में पानी नहीं आ रहा है आपके द्वारा क्या जल संस्थान को शिकायत की गई उनके द्वारा क्या आपको जानकारी मिलिये भी तरह देखिए सबसे पहले तो मैं उत्राकंट समाचार का धन्यवाद देना चाता हूँ अभी तब जी जो इसी गाउं के है और निरंतर गाउं के हित में जब भी कोई स्थरे की परिसानी होती है आप अपनी चैनल के माध्यम से उसे चैनल में और उच अधिकारियों तक पहुछात है किसके बारे में हमने कई वार इनके उस्फ शदिकार यों जो जही है जो अउगत कराया और पिष्टे कि जितने ही बाता है यहां पर अत्राकेटे करता तो उसका कहना भी है कि मुझे कई और जगे भी जाना था ये भी था और निरंतर वह परिसानी जो परिसानी पिछली तीन दिन से और बहने में यह दूसरी बार तीसरी बार तूबल फूग चुका है और साल में अगर मैं साल की आकलन करता हूं तो लगबग दस से पंद्रा बा बड़ी समस्या है और जल्दी इसका निवारन नहीं हुआ जल्दी इस बात कर निस्तार नहीं हुआ तो हम सब गाउवाले एक वार बड़ा आंदुलन करने के लिए बाद दे होंगे और पुनहें में आपका आपकी चैनल को दिनने वाद इसी बीच कुछ और भी ग्रामीन हमा इनका इस्टाप ने बताया कि पानी चल गया और सुबह छे पानी फिर बंद हो गया अभी इनका इस्टाप आकि कहता है कि जी मैं आकेला आदमी हूं ने का आप आदमी बड़ाओ अपने शेकदार को के के लेकिन कोई नहीं यह हर मेहने में दो तीन वार के ड्रामा इनके च खड़े होते हैं यहीं बोलते कि अभी पानी आएगा अभी पानी आ रहा है और इनका यहां पर सुबह इनको फोन करा कि वहारी तुमारा जल गया है और देखके आगे देख लो तब इसके बाद में सुनने को राजी नहीं है फिर उनका आदमी आने के बाद नो बज़े के बोलने के बाद वह 6 बज़े पहुंच रहा है तो इसका मतलब यह जंता को को इन ध्यानी देते यही कहना है हमारा तो पानी नहीं हो तो फिर इनके साथ आंदोलों करा जाएगा तो देखा आपने ग्रामीनों में बड़ा आकरो से इसी बीच हमारी महिलाएं भी सामिल है क्य क्यूंकि दो तीं दिन सी पानी नहीं आलता है और ऐसका बढ़ी बात लोगी महिलें उनुदा तो पानी गणतबी हमारा हो फिर अद के मढ़ाएं एतनना-पाच मानव सब्सक्रां हुआ पर प्रणा कर पाद कर यहां तो बहुत पर शाने वाली बात हैं और हम यही बोलते पानी की उन्हीं तो बील किस बात का गांच के लिए तो सरकार खांड हमें तो बील То थे रहे हैं थे रहें माद पानी कि फिर तो हरी पूर्ण उन तो मानना पड़ेगा तीन दीन से जिसे कि आपके द्वारा बताएगा है तीन दीन से पानी नहीं है ऐसे में पानी की विवस्था कहां से कर पा रहे हैं और कैसे दिन चरिया चल रही है आपकी सब्सक्राइब कर दो अच्छे कर दो अच्छे कर दो अच्छे करमचारी को बुलाओ ताकि जो अपना जिमिदारी पुरा नहीं भाए बंगा किसले ले रहे हैं पानी का बिल इतना आ रहा है एक हजार से उपर जा रहा है बता हम तो टाइम टाइम से भर रहें ना बील उजी सब्सक्राइब कर देखें लगातार ग्रामिनों में आक्रोस व्याप्त है क्योंकि पानी के बिना जीवन बड़ा जीना मुश्किल है और इनका कहना है कि बार-बार सिकायत के जाते हैं आए वहीं जब हमने जल्द संस्थान के अवर अभिहंता से बात की तो उनका साब तोर पर कहना है कि जो बिजली की सप्लाई है उसकी कमी की वज़े से आए दिन ये फोल्ट होता है उनका कहना है कि जल्द ही बिद्दु विभाग से संपर करके इस कमी को पूरा कर लिया जाएग और एक दो दिन में सुचारू रूप से पानी मिलने लगेगा आप जुड़े रहे हैं उत्राखन समाचार से नमस्कार